मैं हीमंत बगेल आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इश यूट्यूब चैनल में 36 गड़ सामान ने अध्यन से संबंधित 10 प्रशनों पर रोज हम लोग चर्चा कर रहे हैं और ये प्रशन ना CGPAC और CGVepam के लिए बहुत ज़्यादा important हो सकते हैं और अधिकतर प्रशन मैंने CGPAC और CGVepam के पुराने प्रशन पत्रों से लिया है तो हम लोग वीडियो को सुरू करते हैं बिना कोई देर किये हुए पहला प्रशन आज मैंने लिया है 36 गड़ का संगीत विश्व विद्याल है किसके नाम पर है तो ये कोश्चन ना हमारे 36 गड़ में एक संगीत विश्व विद्याल है जो कि 36 गड़ का ही नहीं भारत का ही नहीं अपितु संपूर्ण एशिया का पहला संगीत विश्व विद्याले है जो कि हमारे 36 गड़ के राजनाद गाउं जिले के खैरागड नामकिस्थान पर इस्थित है 1956 में इसकी इस्थापना हुई थी तो यहाँ पर पूछ रहा है कि 36 गड़ का संगीत विश्व विद्याले किसके नाम पर है तो जल्ली से आप लोग कॉमेंट करके मुझे बताईए कि यह किसके नाम पर है इंदीरा गांधी दिया हुआ है पंडित जवाहरला नेरू पंडित रविशंकर शुकल इन मेंसे कोई नहीं तो देखिएगा यह जो विश्व विद्याले है खैरागड संगीत विश्व विद्याले इसका नाम क्या है तो इंदीरा कला संगीत विशुविद्याले इंदीरा अब इंदीरा लगा हुआ है तो आप लोग इंदीरा गांधी मत लगा दे ना ये जो है ना इंदीरा ये राजनांद गाउन जो खैरागड है ना खैरागड खैरागड में है तो खैरागड जो है पहले रियासत हुआ कर इनके इमृत्यू के बाद इस अपने महल को एक विश्व विध्याले में बदल दिया, तो ये जो है राजकुमारी इंदीरा के नाम पर इसका नाम रखा गया है, तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, अगले कोश्चन को देख लेते हैं हम लोग, अगला कोश्चन है कुरूख बोली संबंदित है, तो ये कोश्चन भी कहीं बार पूचा गया है, और मैंने इस कोश्चन को अपने पुराने वीडियो में भी पूचा था, तो कुरूख बोली, जो कुरूख बोली है, ये किस जनजाती द्वारा बोली जाती है, ये आप लोग तमिल तो उसको द्रवीड भासा परिवार बोला जाता है तो कुरुक बोली भी द्रवीड भासा परिवार का ही हिस्सा है तो यह किस जन जाती द्वारा बोला जाता है उर्राव जन जाती द्वारा ध्यान रखना इसके अलावा हमारे छतीजगर की जो गोंडी बोली है जो गो संबंदित लाल बंगला क्या है बड़ा इंपोर्टेंट चीज है ये भी लाल बंगला जल्दी से आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताईए क्या है भी लाल बंगला तो दिया हुआ है सयन कक्ष मतलब बैडरूम रसोई घर मतलब आपका जो किचन लाल टमाटर देखो जो बं बंगला है तो टमाटर को बंगला भी बोला जाता है वैसे तो पताल बोलते हैं टमाटर को लेकिन बंगला या बंगाला भी बोला जाता है टमाटर को तुद्यां रखना उसको देखिएगा मेहमान घर मतलब गैस्ट रूम तो यहां पर जो भुजिया जनजाती जो कि हमारे तो भूजिया जन्जाती में लाल बंगला रशोई घर को बोला जाता है क्योंकि ये लोग अपने रशोई घर को लाल रंग से पोत देती हैं और कहते हैं कि इनका जो रशोई घर है न सबसे ज़्यादा साफ सुथरा होता है काफी मतलब बरश्वक्षता का इलुग ध्यान रखती में अगले कुशिन को चलते हैं राजर्शी तुल्ले कुल्ले वन्ष के विशय में जानकारी किस तामर पत्रशे प्राप्त होता है तो द मतलब इनके विशय में जानकारी का अन्नी कोई स्रोत नहीं है सिवाई इस एक तामर पत्र के जिसको आपको बताना है तो जल्दिसे नीचे कॉमेंट बाक्स में बताईये इसका क्या ऐनसर है तो देखिए गाइसका आंसर है आरंग तामर पत्र आरंग से तुल्ले कुल्ले वंस के राजाओं का वंसावली दिया हुआ है और गाउदान दिये जाने का उलेख मिलता है अगले कोशन को देखते हैं भाण देवल मंदीर जैन मंदीर भाण देवल जैन मंदीर कहां इस्थित है यह आप लोगों को बताना है भाण देवल जैन मंदीर तो तो यहीं पर जो है भाण्ड दिवूल मंदिर इस्थित है अगले कुश्चन को देखते हैं गुरु घासिदास जी के समाधी लेने के पस्चात उनकी गद्धी का उत्राधिकारी कौन हुए तो देखिएगा जो गुरु घासिदास जी थे 1856 में इनको जो है निर्वान इस्थित है जिए जो झाए उत्राधिकारी कुए और यह जो बालक दास जीह अटारा सो साथ तक गुरु गद्धी पर रहे और अठारा सो साथ में चवड़ान वर्से के आयों में इनको भी जो है निर्वान प्राप्त हो जाता है तो बालक दास जीनके उत्राधिकारी जो अपना राजी उलूचन मंदिर कहाँ पर है तो राजिम में है अभी वहाँ पर मेला भी लगा था ना राजिम में महानदी के तट पर तो इस मंदिर का निर्माण जिर्णोधार किसने करवाया अक्सर पूछा जाता है तो जल्दी से आप लोग नीचे कॉमेंट करके तो नलवंस का एक सासक था राजा विलास तुंग तो उसने जो है इस मंदिर का निर्माण करवाया और आगे चल करके जब 36 गड़ में कल्चुरियों का शासन हुआ तो अब समय के साथ जो मंदिर है थोड़ा सा उसमें मरम्मत की आप शक्ता पड़ी होगी में तो थोड़ा जगत पाल देव ये भी पूछा गया जगत पाल देव ये इसका सेनापती था प्रित्वी देव दुतिये का तो जगत पाल देव ने इस राजीव लोचन मंदिर का जिर्णुधार करवाया प्रित्वी दुतिये के समय अगला कुश्चिन है चत्तिजगर खनीज विकास नि खनीज कार्यालय है खनीज विकाश निगम तो इस कार्यालय का क्या नाम है मतलब कुछ नाम रखा गया होगा तो क्या नाम है वह आपको बताना है इंद्रावती महानदी ये तो भई नयारायपूर में है इंद्रावती महानदी भवन इसका जो नाम है वो है सोना खान देखो और उशी सोना कहां से वीर नाराइड सीहांजी संबंदित से तो सोना कहां शना का does उन्हें विकारश निगम मैं आगे वड़ते हैं अगले कुशन की तरफ टाटा मारी कहां इस्तेथ है यूँफलें है एक और नाम आपको मिलेगा ताता पानी जो ताता पानी है बस्तर चेत्र का ही नाम है बस्तर चेत्र के स्थान है मतलब कि दक्षड में जब आउना बताया मैं लेकर देता हूं ताता पानी ये कहां पर है बलरामपुर में थोड़ थोड़ मिलता है ना ताता पानी ताता मारी तो ये ताता पानी बलरामपुर में और ताता मारी कहां पर है तो कोंडा गाउं जी लेके केसकाल में इस थेता है ताता मारी तो ये एक प्राकृति स्थानंत्रत क्रिशी नहीं तो में सब्सक्राइब कोर्वार जन जाती कि यह क्या है जातिया पंचायत तो इसी के साथ आज का यह वीडियो यहीं पर समाप्त होता है आप लोग मुझे कॉमेंट के माध्यम से बताईएगा कि आपसे कितने कुस्चन सॉल्व हुए जहां भी डाउट हो वह भी आप मुझे जरूर बताईएगा ताकि मैं इसको सॉल् स्क्राइब करिएगा वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है